हम पापा रहेंगे, पापा का नाम रोशन करेंगे। पापा हमें छोड़ कर चले गए, पापा हमें छोड़ कर चले गए।
shahid pradeep yadav के पिता अमर सिंह यादव 4 साल पहले बरेली से डिप्टी जेलर के पद से रिटायर हुए थे। पैतृक घर कन्नौज के इंदरगढ़ के सुखसैनपुर अजान गांव में है, लेकिन वर्षों पहले बच्चों की पढ़ाई के लिए कल्याणपुर बारा सिरोही CHC में रहने लगे थे। प्रदीप 15 दिन पहले ड्यूटी पर गए, लेकिन बर्फबारी के चलते उनकी छुट्टियां 10 दिन और बढ़ा दी गईं। तब वह वापस लौट आए थे, जिसके बाद 10 फरवरी को ही वो जम्मू के लिए निकले थे। शहीद सूबेदार प्रदीप घटना से कुछ घंटे पहले सवेरे 9 बजे पत्नी नीरज देवी से बात करते हुए कह रहे थे कि मेरे सिवा तुम्हारा है कौन, मैं साथ नहीं दूंगा तो कौन देगा, चिंता मत करो, छुट्टी मिलते ही आता हूँ। अच्छा, अब फ़ोन रखता हूँ, कार्रवाई चलने वाली है, श्रीनगर पहुंचकर बात करता हूँ। यह कहकर प्रदीप ने फ़ोन काट दिया था। नीरज नहीं जानती थी कि फ़ोन ही नहीं, जीवन की डोर कट गई है।
मम्मी से बात हुई थी कल 9 बजे। मम्मा ने बोला, डैडी ने बोला फिर से हॉलीडेज मिल रही हैं तो क्या मैं आ जाऊँ? तो मम्मी ने बोला कि जल्दी आ जाओ। तो डैडी ने बोला कि अगर जॉब नहीं करेंगे कोई तो तुम्हारा साथ देता नहीं है, हम हैं और तुम हो, सारे बच्चे हैं और कोई तो तुम्हारा है नहीं, बस तुम्हारे परिवार वाले हैं, कौन तुम्हें कब आके खिलाएगा। तो मम्मी ने बोला कि ठीक है, तो फिर बाद में बात नहीं हुई।
11 साल की मासूम बेटी सुप्रिया को इस बात का मलाल है कि वो आखिरी बार पापा की आवाज़ सुन ना पाई। फ़ोन आने के वक्त वो स्कूल में थी। अपनी छोटी बहन 2.5 साल की अबोध मान्या को संभालने की कोशिश में उसके आंसू फूट पड़ते हैं।
हमें छोड़ कर चले गए पापा, हमें छोड़ कर चले गए, हमें छोड़ कर चले गए।
मैनपुरी स्थित बरनाहल के गांव विनायकपुर में वर्ष 1978 में जन्मे राम वकील की दास्तां एक ऐसे जवान की है जिसके रणकौशल व सूझबूझ के अधिकारी भी कायल थे। ट्रेनिंग के दौरान ही उन्होंने अपने साहस व बुद्धिमत्ता का लोहा मनवा लिया था। उनके चचेरे भाई पुलिस में थे, जिनकी सलाह पर राम वकील ने सिपाही पद के लिए आवेदन किया और उसमें चयनित भी हो गए। लेकिन नौकरी करने से यह कहते हुए इनकार कर दिया कि पुलिस की नौकरी में नेताओं का प्रभाव होता है, वह देश की सेवा करना चाहते हैं। इसके बाद वर्ष 2000 में crpf में भर्ती हो गए। उनकी बहादुरी को देखते हुए उनकी तैनाती नक्सल प्रभावित क्षेत्र में तो कभी असम के अशांत इलाकों व कश्मीर में होती रही। इस दौरान कई बार नक्सलियों, आतंकवादियों से उनका आमना सामना हुआ। वे दर्जनों सफल ऑपरेशन का हिस्सा रहे।
पिछले एक वर्ष से अधिक समय से वह कश्मीर में तैनात थे। सैन्य भाव इस कदर भरा था कि अपने परिजनों को कभी भी संकट का आभास नहीं होने दिया। करीब एक साल पहले जम्मू कश्मीर में ही आतंकवादियों के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान आतंकवादियों की गोली उनके हाथ को चीर गई थी। इस घटना में उनका काफ़ी खून बह गया था, लेकिन गोली लगने की बात वे अपने परिवार से 3 दिन तक छिपाए रहे थे। पूरी तरह खतरे से बाहर आने के बाद ही उन्होंने गोली लगने की जानकारी अपने परिवार को दी थी। आतंकवादियों के खिलाफ किसी ऑपरेशन पर जाने से पहले परिवार से बात करते जरूर थे, लेकिन ऑपरेशन पर जाने की जानकारी कभी नहीं देते थे। ऑपरेशन को सफलतापूर्वक अंजाम देने के बाद ही परिवार को बताते थे। राम वकील 23 दिसंबर 2018 को एक महीने की छुट्टी लेकर घर आए थे। छुट्टी पूरी होने के बाद वे ड्यूटी पर जम्मू के लिए रवाना हुए, लेकिन बर्फबारी के चलते जिस स्थान पर बटालियन ठहरी थी वहां पहुंचना संभव नहीं था। उन्होंने अधिकारियों से फ़ोन पर संपर्क किया तो उनकी छुट्टी को 12 फरवरी तक बढ़ाते हुए वापस घर जाने की सलाह दी गई। छुट्टियां पूरी करने के बाद वे वापस 12 फरवरी को अपनी बटालियन पहुंच गए। राम वकील अपने 3 पुत्र अंकित, अर्पित व अंश को अच्छी शिक्षा दिलाना चाहते थे। गांव में पढ़ाई का उचित इंतजाम न होने के चलते उन्होंने अपनी पत्नी गीता को बच्चों के साथ इटावा के अशोकनगर भेज दिया था। अब ये विधि का संयोग ही है कि उनके बच्चे उनके बगैर शिक्षा ग्रहण करेंगे।
आने की नहीं बोल रहे थे, हम जल्दी आए जो मकान बनवे लोन निकाल के।
जो अटैक हुआ है, जो आतंकवादी ने हमला किया है, अब क्या सरकार से आपकी क्या मांग है, क्या होना चाहिए?